Enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight.
Monsoon में किचन को एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। हवा में नमी की वजह से बहुत सी फूड आइटम ख़राब होने लगती है। तो आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे ही टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिससे समय और पैसे दोनों की बचत होगी। मेरा सबसे पहला tips ये है कि इस मौसम में जो भी फूड आइटम ले वो कम क्वांटिटी में ले। यदि फूड आइटम कम क्वांटिटी में लेंगे तो ख़राब होने से पहले ही हमारे यूज़ में आ जाएगी। अक्सर हम देखते हैं कि monsoon में नमी की वजह से चीनी में सीलन आ जाती है। तो सबसे पहला काम करना है, चीनी को किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डालकर रखना है। दूसरा, इसमें कुछ डाल दें राजमा के दाने। राजमा के दाने डालने से इसमें सीलन नहीं आएगी। जितना भी मॉइस्चर होगा वो राजमा के दाने सोख लेंगे। और यदि चीनी को चींटियों से बचाना है तो इसमें आप डाल दें लौंग। लौंग की खुशबू से चींटियां नहीं आएगी। लौंग को चीनी में अच्छे से मिक्स करना है। इस प्रकार से हम चीनी को सीलन और चींटियां दोनों से ही बचा सकते हैं। चावल को अक्सर हम काफ़ी क्वांटिटी में स्टोर करते हैं, लेकिन बारिश में चावल में फंगस और कीड़ा लगने का डर रहता है। तो इसके लिए आप क्या करें, इसमें आप डाल दें एक मैच बॉक्स। मैच बॉक्स की खुशबू से चावल में कीड़ा नहीं लगेगा और ना ही इसमें फंगस लगने का डर रहेगा। यदि आप मैच बॉक्स नहीं डालना चाहते तो इसमें सूखी हुई छः से सात लाल मिर्च डाल दें। इससे भी चावल में फंगस और कीड़ा नहीं लगता। चावल में मिर्चों को अच्छे से मिक्स कर दें। इससे चावल लंबे समय तक सेफ रहेंगे। वैसे तो किचन में हम लाइटर का यूज़ करते हैं, लेकिन पूजा के लिए हमें मैच बॉक्स चाहिए और monsoon में ये मैच बॉक्स सिल जाती है, जिससे ये अच्छे से काम नहीं करती। तो इसके लिए क्या करें, एक ले एयर टाइट कंटेनर और सभी मैच बॉक्स इस कंटेनर में डालकर रखें। तो आप देखेंगे कि कंटेनर में रखी हुई ये मैच बॉक्स कभी भी सिलेगी नहीं और अच्छे से वर्क करेगी। हम सभी जानते हैं कि ड्राई फ्रूट्स कितने एक्सपेंसिव होते हैं और यदि ये ख़राब हो जाए तो हमारे काफ़ी पैसे बर्बाद हो जाते हैं। तो monsoon में इन्हें नमी से बचाने के लिए हमने सबसे पहला काम करना है, इन सभी ड्राई फ्रूट्स को एयर टाइट कंटेनर में भर कर रखना है। उसके बाद इसमें डाल देने हैं दो दो पीसेस मिश्री के।
मिश्री डालने से इन सभी ड्राई फ्रूट्स में नमी नहीं रहेगी और ये ख़राब नहीं होंगे। मिश्री के पीसेस डालने के बाद इन सभी ड्राई फ्रूट्स के कंटेनर को फ्रिज में रखेंगे। इससे ड्राई फ्रूट्स लंबे समय तक सेफ रहेंगे। अब बात करते हैं बिस्किट की। जब भी हम बिस्किट का पैकेट खोलते हैं तो हम सारे बिस्किट खा नहीं पाते और इन बिस्किट को यदि ऐसे खुले में रखेंगे तो ये सील जाएंगे। तो इसके लिए क्या करें, एक लेंगे एयर टाइट कंटेनर। सबसे पहले इस कंटेनर में एक बटर पेपर बिछा लेंगे और इस पेपर के ऊपर डाल देंगे कुछ चावल के दाने और फिर से एक और पेपर लगाएंगे और उसके बाद इसमें बिस्किट डालकर रखेंगे। इससे बिस्किट में बिल्कुल भी सीलन नहीं आएगी। यदि बटर पेपर नहीं लगाना चाहते तो इन बिस्किट के ऊपर डाल दें थोड़ी सी चीनी के दाने। चीनी डालने से भी बिस्किट में सीलन नहीं आती। और किचन में दालें रखना तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन दालों में सबसे ज़्यादा कीड़े लगते हैं। monsoon में इन दालों में कीड़ा ना लगे इसके लिए इसमें डाल दें तेज पत्ता। तेज पत्ते की खुशबू से दालों में कीड़ा नहीं लगेगा। दाल कोई भी हो उसमें ये तेज पत्ता डाले जा सकते हैं और लंबे समय तक हम दाल को स्टोर करके रख सकते हैं। अब आता है मसाले। मसालों में monsoon में फंगस हो जाती है, तो इसके लिए क्या करें, इसमें डाल दें हींग के कुछ टुकड़े। हींग की खुशबू से मसालों में कभी भी फंगस नहीं होती। यदि हींग आपके पास साबुत नहीं है तो हींग का पाउडर भी डाला जा सकता है। इसके लिए कोई भी एक कॉटन का कपड़ा लेंगे, उसमें डाल लेंगे थोड़ी सी हींग। हींग डालने के बाद इसकी एक पोटली बना लेंगे। और पोटली बनाकर इसे डाल देंगे मसाले में। सभी मसालों में इस प्रकार की पोटली बनाकर रखी जा सकती है, इससे मसालों में फंगस नहीं आएगी। और monsoon में नमक में सबसे ज़्यादा सीलन आती है और इसके जो होल है वो बंद हो जाते हैं। होल बंद होने से नमक नहीं निकल पाता। इसके लिए इसमें डाल देंगे कुछ चावल के दाने। चावल के दाने डालने के बाद इसे शेक करेंगे।
इससे इसके सारे होल खुल जाएंगे और आसानी से नमक निकलेगा। इसमें हम ऐसा कर सकते हैं, लेकिन जो हमारे पास नमक का बड़ा कंटेनर है उसमें हमने ऐसा नहीं करना। इसमें हमने चावल के दानों की पोटली बनाकर रखना है। इसके लिए कोई भी एक कॉटन का कपड़ा लेकर उसमें चावल के दाने डालेंगे और इसकी छोटी सी एक पोटली बनाकर इस नमक के कंटेनर में डाल देंगे। इससे नमक में सीलन नहीं आएगी। चावल होते हैं वो नमक की नमी को सोख लेते हैं। किचन के इन tips को अपनाकर हम समय और पैसे दोनों बचा सकते हैं और monsoon को एंजॉय कर सकते हैं। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Okay friends.